नमस्कार दोस्तों, आज है चार नवंबर और चार नवंबर को एक बार फिर से मैं यस बैंक का अपडेट लेके आया हूँ। जी हाँ, इस स्टॉक पे अभी अभी न्यूज़ फ्लैश हुई है। देखिए, स्टॉक हो सकता है डाउन साइड आपको देखने को मिल सकता है। बेशक ये ज़रूरी नहीं है कि इस न्यूज़ की वजह से ये डाउन साइड रहेगा, बट इस स्टॉक में तो यही चीज़ सबसे बुरी हो रही है, जो कि आपको भी समझना चाहिए। स्टॉक अपने मोमेंटम पे, अपने टेक्निकल लेवल्स पे या फिर किसी भी तरह का कोई टेक्निकल टूल्स इस पे काम नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है इसकी, और वो है इसका न्यूज। जब भी इस पे न्यूज़ फ्लैश होती है, स्टॉक ऊपर या नीचे हो रहा है। तो इस स्टॉक पे क्या करना चाहिए, तो इस स्टॉक को अगर एक अच्छा ट्रेडर है जो फुल माइंड सेटअप का है, वो इस स्टॉक को पूरी तरीके से अवॉइड करेगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट पे more than five thousand stock listed है। आप किसी भी स्टॉक को उठा के दोस्तों उस पर ट्रेडिंग करके पैसा बना सकते हैं, तो फिर इस तरह के स्टॉक्स पे रिस्क लेने की क्या ज़रूरत है। हाँ, बट कोई अगर लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहता है तो इसके फंडामेंटल्स को देखते हुए, आ, सारी चीज़ें देखते हुए इस स्टॉक पे निवेशित रहें। हो सकता है कि आगे जाके इस स्टॉक पे सारी चीज़ें ठीक हो जाए, जैसे जैसे इस पे न्यूज़ फ्लैश हो रही है, अगर वो सिर्फ सभी चीज़ें इस पे एप्लीकेबल होती है, लागू होती हैं और सही तरीके से सही मायने से अगर इस पे आ, सारा कामकाज होता है तो ये स्टॉक हो सकता है। एक समय ऐसा होगा जब ये तीन सौ साढ़े तीन सौ का जो ट्रेडिंग हिस्ट्री थी इसकी, वो हम लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए, स्टॉक 2018 के आ, जुलाई अगस्त में ये चार सौ रुपये का हुआ करता था, अप्रॉक्स फोर हंड्रेड के आसपास में था ये स्टॉक, और वहाँ से करेक्ट होकर ये स्टॉक तीस रुपये के लेवल तक हम लोग को दिखा चुका। तो स्टॉक में काफ़ी वॉलेटिलिटी है और काफ़ी लंबे समय तक ये वॉलेटिलिटी बनी रह सकती है। एक न्यूज़ फ्लैश हुई 1.2 बिलियन यूएस डॉलर की, और जो निवेशक इस पे निवेश करना चाहते हैं, ये स्टॉक रॉकेट बन गया और एक ही दिन में लगभग 40% या 35% approx, if I am I right, तो इसमें तेज़ी देखने को मिल गई थी। अब ये स्टॉक दो दिनों से डाउनफॉल है, बट ऐसा स्टॉक, इस स्टॉक के बारे में ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये स्टॉक है ही ऐसा। देखिए, अभी तीन बातें इस पर फ्लैश हो रही है और तीनों ही इम्पॉर्टेंट होंगी। तीनों मनी कंट्रोल और इकोनॉमिक टाइम्स पे दिया हुआ है, आप जाके पढ़ सकते हैं। अभी दो ही घंटा पहले ये अपडेट आया है। सबसे पहली चीज़, Yes Bank assets quality worsens in quarter two, what should investors do. तो आप इसे जाके देखिए, इसमें क्लियरली ये मेंशन किया हुआ है कि आप uh, इसे पूरी तरीके से देख लें। ये स्टॉक हो सकता है आगे जाके आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। स्टॉक बहुत अच्छे कंडीशन पे नहीं है। यस बैंक का जो आ, ये आ, रणबीर गिल हैं, उन्होंने क्या कहा कि expected to good get its capital before the year end. ठीक है, ये इनका कहना है, इनका अपडेट है कि इस स्टॉक में, इस कंपनी में जो इनका कैपिटल था वो लास्ट ईयर के एंड तक ये इनका हो जाना चाहिए, ऐसा ये आशा कर रहे हैं। बट इकोनॉमिक टाइम्स ने अभी 10 मिनट पहले ये आर्टिकल्स छापा है कि Yes Bank target rupees forty, why has everyone turn bearish on this stock. इस न्यूज़ को आप ज़रूर जाके पढ़िए और इस न्यूज़ पे इसे बड़े-बड़े जो मैं आपको, आपको लिए चलता हूँ इकोनॉमिक टाइम्स के वेबसाइट पे। यहाँ पे देखिए, वहाँ तो फिफ्टी रुपीज़ भी दिख रहा था, बट यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ दिख रहा, तो मैंने अपने थंबनेल पे इसीलिए फोर्टी रुपीज़ लगाया था। आप देखिए यहाँ पे जो बड़े-बड़े ब्रोकर्स हैं और उनका जो एक्सपर्ट्स हैं, उन लोगों का ये मानना है कि यस बैंक हो सकता है आपको चालीस रुपये के टारगेट दिखा सकता है। That means आपको डाउन साइड दिख सकता है, बेरिश हो सकता है ये स्टॉक। तो ध्यान दें, मैं अपने व्यूअर्स को ज़रूर कहना चाहूँगा जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें कि कृपया अगर हमारी बातें अच्छी लगती हो तो इस स्टॉक को ज़रूर अवॉइड करके चलिए। स्टॉक मार्केट में बहुत स्टॉक्स हैं, उन पे ध्यान लगाइए, उन पे फोकस लगाइए। बाकी मर्जी आपकी है क्योंकि पैसा आपका है, आप कहीं पे भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। मैनेजमेंट जो ऑप्टिमिस्टिक है 1.2 बिलियन डॉलर का, वो दिसंबर तक हो सकता है रैपिंग इन स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स आ जाएं, लेकिन उसके वजह से इसमें बैंक में क्या हो सकता है वो सारी कंसर्न दी हुई है। और आप अगर देखिएगा तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि they believe the bank's stake sales could be as high as thirty percent and it's need to be seen in if RBI approve such deals. अगर आरबीआई इसमें अप्रूवल करती है तब ये डील कंप्लीट होगी, ऐसा बताया जा रहा है। और अगर 1.2 बिलियन, बिलियन की सेलिंग होती है शेयर्स की सिक्सटी रुपीज़ पे, तो इसमें 50% dilution in the bank security and 30% by the issued to the single investors. तो बहुत सारे पॉइंट्स दिए हुए हैं, वीडियो लंबा ना हो, आप जाके इसे जाके देख लीजिए। इकोनॉमिक टाइम्स के वेबसाइट पे जाइए, यस बैंक टाइप कीजिए, यस बैंक का एक न्यूज का आपका कॉलम आएगा, आप वहाँ पे जाके क्लिक कीजिए, आपको यस बैंक के सारे न्यूज वहाँ पे मिल जाएंगे। और इसे देखने के बाद आप ज़रूर इसे समझ लें, उसके बाद इस स्टॉक पे ट्रेडिंग करें। हाँ, अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो भाई आप को सलाम, आप इस स्टॉक पे हैं डेफिनेटली प्ले कीजिए, पैसा बनेगा ही, चाहे आप कॉल के साइड में हो, चाहे पुट के साइड में हो, जैसे भी हो, सेल साइड में हो। आ, आप अगर इसमें पैसा बनाना चाहते हैं तो इसमें रॉकेट के जैसा पैसा बनेगा। अभी ये न्यूज़ फ्लैश हुई है, देखिए इसका इम्पैक्ट हो सकता है इस स्टॉक पे देखने को मिले, क्योंकि ये स्टॉक चालीस रुपये तक करेक्ट होगा ऐसा इकोनॉमिक टाइम्स के बड़े बड़े एक्सपर्ट बता रहे हैं। इसीलिए मैंने सोचा कि अपने व्यूअर्स तक ये बातें पहुंचनी चाहिए, तो मैंने पहुंचाया। अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक बार लाइक कीजिएगा वीडियो को, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। और साथ ही एक बार अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा दोस्तों, ठीक है ना। और देख लीजिए यस बैंक, आपको सारे सभी चीज़ें मैंने प्रोवाइड की हैं, आप अपने हिसाब से इसे ट्रेडिंग कीजिए। आपको अगर ऐसा लगता है कि इस स्टॉक पे आगे पोटेंशियल है पैसा बनाने का और इन इस एक्सपर्ट्स का कहना गलत है, तो आप बेशक इस पे पैसा लगाइए और पैसा बनाइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.